आइए डियर स्टूडेंट, शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 301 से। ये आपका वीडियो लेक्चर पार्ट 4 है। इसके पहले के 3 पार्ट ऑलरेडी पब्लिश किए जा चुके हैं। अगर अभी तक आपने उनको नहीं देखा तो आप हमारी प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। 301 नंबर क्वेश्चन है, जल प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? तो धुआं ये तो वायु प्रदूषण का कारण है, ऑटोमोबाइल उत्सर्जन, वायुयान, ये सभी वायु प्रदूषण के कारक हैं। जबकि कीटाणुनाशक, जिसको आप पेस्टिसाइड्स कहते हो या इंसेक्टिसाइड्स कहते हो, तो ये इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स यानी खाद वगैरह, ये सभी जल प्रदूषण का एक प्रमुख कारण है। जब कीटाणुनाशकों का प्रयोग आप फसलों में करते हैं और जब बारिश या सिंचाई के उपरांत जो ये पानी के साथ घुलते हैं, मिलते हैं, तो उससे जल प्रदूषित होता है। जल की भौतिक, रासायनिक अगर अवस्था में परिवर्तन आता है तो ऐसे जल को प्रदूषित जल कहा जाता है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 302 पर, डेंगू रोग का वाहक कौन है? अभी बहुत ज़्यादा ये बीमारी इस समय फैली रही है पिछले कुछ समय से। डेंगू रोग का वाहक मच्छर इनमें से एडीज मच्छर है, जबकि जो सी ऑप्शन है मादा एनोफिलीज, ये मलेरिया का वाहक है और डेंगू का जो है वो एडीज मच्छर है। इन दोनों को ध्यान रखिएगा। 303 है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए प्रमुख रूप से उत्तरदायी कौन सी गैस है? तो डियर स्टूडेंट्स, ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्यतः जिम्मेदार है कार्बन डाइऑक्साइड। ग्लोबल वार्मिंग है क्या? कुछ ऐसी गैसें जो कि मुख्य रूप से हमारे वायुमंडल में एक निश्चित ऊंचाई पर जाके उन्होंने एक घेरा बना लिया, एक आवरण बना लिया, जिससे सूर्य से आने वाला जो विकिरण है वो आ तो जा रहा है लेकिन वो वापस जा नहीं पा रहा है, और ऐसे में जो पृथ्वी है उसका औसत तापमान बढ़ रहा है। इस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार जो गैसेज उनमें कार्बन डाइऑक्साइड एक है। बाकी कौन सी गैसेज है मैं अभी आपको बताता हूं। ये आपके सामने है ग्रीन हाउस गैसेज जो मेन है। कार्बन डाइऑक्साइड ये ज्यादातर आपका जीवाश्म ईंधनों के दहन से निकलती है। मीथेन अगली है आपका जो कि चावलों के खेत वगैरह से, पशुओं की जुगाली से निकलती। नाइट्रस ऑक्साइड है, ओजोन है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसके की मुख्य स्रोत एयर कंडीशनर्स और फ्रिज है। उसके अलावा जो आप do perfumes वगैरह यूज करते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड है, जब आप कोयले को अधूरी तरीके से जलाते हैं तो सल्फर डाइऑक्साइड रिलीज होती है, और इसके अलावा जलवाष्प। तो आप ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ 6 गैसेज और हैं। कार्बन डाइऑक्साइड के साथ 6 गैसेस प्लस जलवाष्प, ये सभी आपका ग्रीन हाउस गैसेस के लिए मुख्यतः जिम्मेदार है। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए टेबल है डियर स्टूडेंट्स, इसको एक बार आप जरूर पॉज करके देख लीजिएगा। इससे काफी कुछ चीजें आपको क्लियर होंगी कि किसी ग्रीन हाउस गैसेस का मुख्य स्रोत क्या है, कहाँ से वो निकलती हैं, कहाँ उनका ह्रास होता है यानी वो कैसे आपका किस तरीके से कम होती है, और जलवायु हेतु उनका क्या महत्व है।
अगले सवाल पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 304, ओजोन मंडल कहाँ स्थित है? ऑलरेडी पहले हम आपको डिस्कस कर चुके हैं। ओजोन मंडल हमारे समताप मंडल में पाया जाता है, समताप मंडल की निचली सतह में। इकोलॉजी शब्द ये भी पहले से आपको डिस्कस कर चुका, बता चुका। इकोलॉजी शब्द बना हुआ है ग्रीक भाषा का। तो अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल है हमारे पास CPCB यानी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board, central pollution control board, इसका गठन कब किया गया? जवाब है 1975 में। अगले सवाल पर आते हैं 307, इनमें से कौन सा कार्बनिक प्रदूषक है? तो डियर स्टूडेंट्स, एल्कोहल, एल्डिहाइड और कीटोन ये सभी कार्बनिक प्रदूषक हैं। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 308 पर, बायोगैस में किसकी मात्रा सबसे ज्यादा होती है? तो बायोगैस में निकलने वाली सबसे ज्यादा गैस होती है मीथेन। क्वेश्चन नंबर 309 है फ्लोरोसिस बीमारी। ये फ्लोरोसिस बीमारी है और इसका प्रमुख जो आपका कारण है वो है जल प्रदूषण। तो फ्लोरोसिस बीमारी जल प्रदूषण की वजह से होती है। अगला सवाल है 310वां, Indian board of wild life की स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना डियर स्टूडेंट्स हुई है 1952 में। जो जंगली जानवर हैं, जंगली पशु, जंगली और जंगल, इनको बचाने के लिए Indian board of wild life की स्थापना हुई। पारितंत्र के संबंधों का सबसे सही बताने वाला पिरामिड कौन होता है? पारितंत्र में अलग अलग पोषक स्तर पर अलग अलग तरीके के जीव रहते हैं और इनके बीच में सबसे अच्छे तरीके से संबंध बताता है ऊर्जा का पिरामिड, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूं। अगले आता है किस वृक्ष से जैविक डीजल तैयार किया जा रहा है? तो वर्तमान में जेट्रोफा नामक वृक्ष से जैविक डीजल तैयार किया जा रहा है। सही जवाब होगा जेट्रोफा। विकास का उत्परिवर्तन सिद्धांत ये किसने दिया हुआ है? तो विकास का उत्परिवर्तन सिद्धांत ये दिया हुआ ह्यूगो ड्रिवीज ने। इसको हम आपका कहते हैं म्यूटेशन थ्योरी। म्यूटेशन थ्योरी ये इन्होंने इसमें बताया हुआ है कि जो एवोल्यूशन हुआ, उत्परिवर्तन हुआ, ये एक जर्की प्रोसेस रहा हुआ है। तो कुल मिला के आपका विकास का उत्परिवर्तन सिद्धांत दिया हुआ ह्यूगो ड्रिवीज ने। संयुक्त राष्ट्र ने पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम कब घोषित किया? ये उसने घोषित किया 1972 में। अगला सवाल आता है, भारत का संकटग्रस्त पादप जाति इनमें से कौन सा है? कौन सा पौधा ऐसा जो संकटग्रस्त है? तो चंदन डियर स्टूडेंट संकटग्रस्त है। आप ऑलरेडी समझ सकते हो इसकी महत्ता की वजह से, इसकी बहुत बेशकीमती कीमतों की वजह से ये आपका संकटग्रस्त है। भारत के किस भूकंप पेटी में हिमालय क्षेत्र स्थित? हिमालय सबसे ज्यादा खतरनाक क्षेत्र है जहां पर भूकंप आने की सबसे ज्यादा संभावना रहती है और इस वजह से आपका ये हमारे जोन प्रथम में आते हैं।
क्योटो प्रोटोकॉल का उद्देश्य क्या था? ग्रीन हाउस गैसेस जो कि लगातार बढ़ती जा रही है उनके उत्सर्जन को रोकना, ये क्योटो का प्रमुख उद्देश्य था। जैसा कि बताया था क्योटो ये आपका संधि 1997 में हुई थी, जापान में है क्योटो, और 2005 से इसके प्रावधान लागू हुए थे जो कि 2000 आपका चलने थे 20 तक। तो वर्तमान में क्योटो प्रोटोकॉल इसकी जगह ले रहा है आपका पेरिस जलवायु संधि। आगे आता है सवाल अगला, यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय। तो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसका मुख्यालय डियर स्टूडेंट्स है नैरोबी में। संयुक्त राष्ट्र के बहुत ही कम ऐसे संगठन हैं जिनके मुख्यालय किसी भी विकासशील देश में या पिछड़े हुए देशों में, उनमें से एक है यूएनईपी। और यूएनईपी का हेडक्वार्टर है केन्या की राजधानी नैरोबी में। ये एक अफ्रीकी महाद्वीप में आने वाला देश है केन्या, और उसकी राजधानी है नैरोबी। ओजोन छिद्र का प्रभाव क्या होता है? पृथ्वी का तापमान बढ़ता है, समुद्र का जल स्तर भी बढ़ता है और मौसम परिवर्तन भी होता है। ये सभी चीजें जो है ओजोन परत में छिद्र की वजह से संभव है। तो इस वजह से यहाँ पर सही जवाब डियर स्टूडेंट्स होना चाहिए डी, यानी उपरोक्त सभी। और ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, किसी भी तरीके से ग्लोबल वार्मिंग का लेना देना ओजोन छेद से नहीं है। ओजोन छिद्र एक अलग कॉन्सेप्ट है, जबकि ग्लोबल वार्मिंग एक अलग कॉन्सेप्ट, दोनों का आपस में कोई कोरिलेशन नहीं है। अगला सवाल 320वां है, राष्ट्रीय पर्यावरण चेतना अभियान कब चलाया गया? ये चलाया गया था 1986 में। श्वेत फेफड़ा कैंसर, जिसको आप व्हाइट लंग कैंसर कहते हो, ये किससे फैलता है, किस तरीके की इंडस्ट्रीज से फैलता है? तो जो लोग टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करते हैं, कपड़ा बनाने वाले, आपका सूती कपड़ा वस्त्र उद्योग जैसी इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, उनको व्हाइट लंग कैंसर होने की संभावना रहती है। तो जवाब हो जाएगा टेक्सटाइल। अगला सवाल है, भारत को कितने वानस्पतिक क्षेत्रों में बांटा गया? तो भारत को कुल 9 अलग अलग वानस्पतिक क्षेत्रों में बांटा गया हुआ है। अगला सवाल है, पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ? पहला पृथ्वी सम्मेलन, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन हुआ है डियर स्टूडेंट्स स्टॉकहोम में, और स्टॉकहोम आपको पता होना चाहिए स्वीडन की राजधानी है। खरगोश किस श्रेणी का उपभोक्ता है? तो आपको पता है खरगोश क्या खाता है? घास, तिनके, और इस वजह से शाकाहारी हुआ। नेक्स्ट सवाल 325वां आता है, सर्वभक्षी इनमें से कौन सा है? तो मानव एग्जाम्पल है सर्वभक्षी का। 326वां सवाल है, उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क कहां पर स्थित हुआ? तो देश हमारे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में पहला बायोटेक पार्क बनाया गया। 327 नंबर सवाल है, क्षोभ मंडल का विभाजन कहां से कहां तक? पता है आपको ऑलरेडी, इसको हम पहले आपका पार्ट में डिस्कस कर चुके हैं कि क्षोभ मंडल पृथ्वी की सतह से लगा हुआ मंडल है और इसकी ऊंचाई 8 से 12 किलोमीटर तक रहती है। तो फिलहाल यहाँ जवाब होगा ए, पृथ्वी की सतह से 12 किलोमीटर, जो भूमध्य रेखा वहां से 12 किलोमीटर, जबकि ध्रुवों से इसकी ऊंचाई 8 किलोमीटर तक रहती है।
केचुए से कौन सी खाद तैयार की जाती है? वर्मी कंपोजिट्स जो होते हैं यानी जैविक खाद, इनको हम आपका इनकी मदद से तैयार करते हैं, तो जवाब हो जाएगा जैविक खाद। कृष्ण छिद्र सिद्धांत जिसको आप ब्लैक होल कॉन्सेप्ट कहते हो, इसको प्रतिपादित किया हुआ था हमारे नोबेल विजेता डॉक्टर CV Raman ने। तो CV Raman ने आपका सबसे पहले कृष्ण कणिका छिद्र सिद्धांत या ब्लैक होल कॉन्सेप्ट दिया हुआ था और इसकी वजह से इनको आपका नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। अगला सवाल आता 330वां, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी केंद्र जो नेशनल एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग सेंटर है, ये कहाँ पर है? तो डियर स्टूडेंट्स ये सेंटर है आपका महाराष्ट्र में और जगह है नागपुर। अगला सवाल आता है 331वां, भारत में वैकल्पिक ऊर्जा का प्रचुर स्रोत कौन सा है? अल्टरनेटिव एनर्जी का जो सोर्स है भारत में वो सोलर एनर्जी है और हमारे प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी भी इस समय आपका काफी ज्यादा आपका प्रयास अपने तरफ से कर रही हैं, वो है सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए। तो वर्तमान में भारत का भविष्य माना जा रहा सौर ऊर्जा और इस तरीके से भारत में वैकल्पिक ऊर्जा का प्रचुर स्रोत कौन सा है? सौर ऊर्जा। 332वां सवाल है, इनमें से कौन सा ऐसा वृक्ष है जो पर्यावरणीय संकट माना जा रहा है? तो डियर स्टूडेंट्स यूकेलिप्टस को पर्यावरणीय संकट माना जा रहा है। इस वृक्ष की वजह से तमाम ऐसे एरियाज में भूगर्भ जल स्तर बहुत तेजी से नीचे गिर गया हुआ है। इसके अलावा एक जंगली बबूल भी होता है जो भी बहुत तेजी से फैलता है, ये भी पर्यावरणीय संकट है। लेकिन जब दोनों ऑप्शन है तो हमारा जवाब यूकेलिप्टस होगा। प्रसिद्ध भारतीय पर्यावरणविद कौन से हैं? इनमें पर्यावरण विधि आपको पता है सुंदरलाल बहुगुणा, जो कि चिपको आंदोलन के लिए जाने जाते हैं। चिपको आंदोलन चंडी प्रसाद भट्ट और सुंदरलाल बहुगुणा, ये इसके मुख्य प्रवर्तक रहे और इस वजह से इनमें से जवाब होना चाहिए ए। इनमें से कौन सा जल संरक्षण विधि है? और जल संरक्षण विधि इनमें से है सुनीता नारायण, ये जल संरक्षण विधि है। उसके अलावा डी स्टूडेंट्स याद रखना है आपका वाटरमैन ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? तो राजेंद्र सिंह को वाटरमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अम्लीय वर्षा बनाने वाली वायुमंडलीय गैसेस कौन सी है? तो नाइट्रस ऑक्साइड, उसके अलावा नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, यानी आंसर हो जाएगा ए। ये अम्लीय वर्षा के लिए आपका मुख्यतः जिम्मेदार गैसेस, खासतौर पर नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, ये मुख्यतः आपका ऐसी गैसेस हैं जो कि अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार हैं। इनसे नाइट्रिक एसिड यानी HNO3 और इसके अलावा जो H2SO4 है, ऐसे आपका जो सल्फ्यूरिक एसिड, ऐसे अम्ल बेसिकली बारिश के साथ जो है नीचे पृथ्वी पर आते हैं। अगले सवाल पर आते हैं 336 में, भारत में मैनग्रोव वनस्पति कौन सी जगह पर पाई जाती है? तो मैनग्रोव पाई जाती है पश्चिम बंगाल में। आहार श्रृंखला में द्वितीय पोषण स्तर से संबंधित कौन है? द्वितीय पोषण स्तर यानी जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को भोजन के रूप में ग्रहणित करता होगा वो है टिड्डा। तो टिड्डा छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों खाता है, इसका मतलब आपका हो गया ये द्वितीय पोषण स्तर से संबंधित हुआ।
आगे आते हैं <clears throat> 338वां सवाल, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल, जो कि आपका अफ्रीकी महाद्वीप में कई देशों में फैला हुआ है, ये विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। 339वां सवाल है, भारत में चक्रवात किस बेसिन से उत्पन्न होते हैं? तो चक्रवात जो उत्पन्न होते हैं वो उत्तरी भारतीय बेसिन से ही उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बबूल और करील कहां पर किस तरीके के पारितंत्र में पाए जाते हैं? तो बबूल और करील ये दोनों मरुस्थल पारितंत्र में पाए जाते हैं, जहां पर पानी की मात्रा बहुत कम होती है। ओजोन परत के क्षरण का कारक कौन है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसके की मुख्य स्रोत होते हैं एसी, रेफ्रिजरेटर, जिनसे की मुख्यता निकलती, ये ओजोन परत के क्षरण का मुख्य कारण है। तेल शोधन उद्योग में अपशिष्ट के रूप में यानी वेस्टेज के रूप में क्या निकलता है? तो इससे जो अब वेस्टेज के रूप में निकलता है वो निकलता है सल्फर। वन संरक्षण संबंधित चिपको आंदोलन कहां पर चलाया गया? चिपको आंदोलन उत्तराखंड में चलाया गया, ऑलरेडी आपको बताया, चंडी प्रसाद भट्ट और सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में, और जो जगह है उत्तराखंड में वो थी गढ़वाल। तो जवाब हो जाएगा सी। अगला सवाल आता है, नीली क्रांति का संबंध आप सबको पता होगा मछली उत्पादन से है। अगला सवाल है, हरित क्रांति का संबंध किससे है? खाद्यान्न उत्पादन से है। अगला सवाल है, हरित क्रांति के जनक कौन? आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं पहले के वीडियोस में, नॉर्मन ई बोरलाग, जिनके नाम पर बोरलाग पुरस्कार भी दिया जाता है कृषि के क्षेत्र में। मैक्सिको के कृषि वैज्ञानिक थे, इनको माना जाता है हरित क्रांति का जनक। और भारत में MS Swaminathan को हरित क्रांति का जनक माना जाता है, जबकि डॉक्टर वर्गीज कुरियन को भारत में जो व्हाइट रिवॉल्यूशन है, दुग्ध क्रांति, श्वेत क्रांति, उसका जनक माना जाता है। अगला सवाल आता है, इनमें से किस पदार्थ पर सागर में मछलियां जीवित रहती? मछलियों को खाने के लिए जिस चीज की आवश्यकता होती है या जो खाती है वो पानी में, वो कहलाता है प्लैंकटन। तो प्लैंकटन की आवश्यकता पड़ती है उन मछलियों को। हवा में ध्वनि तरंगे कैसी होती हैं? हवा में ध्वनि तरंगे डियर स्टूडेंट्स अनुदैर्ध्य होती है, यानी लॉन्गिट्यूडनल। आपको पता होना चाहिए, अनुप्रस्थ को हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स और अनुदैर्ध्य को कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल। इनमें अंतर आपका होता है तरंग की गति की दिशा में, जो माध्यम के कण है उनके कंपन करने की दिशा में। तरंग की गति की दिशा के माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा अनुप्रस्थ यानी ट्रांसवर्स में वर्टिकल यानी लंबवत होती है, जबकि अनुदैर्ध्य में कैसी होती है? क्षैतिज होती है। अगले सवाल पर मूव करते 349 नंबर, ध्वनि की गति सबसे ज्यादा कहां पर होगी? तो जो आर्द्र हवा होती है यानी ह्यूमिडिटी जब ज्यादा होती है, अगर टेम्परेचर भी ज्यादा ह्यूमिडिटी भी ज्यादा, तो ध्वनि की गति सबसे ज्यादा होती है। उसके अलावा एक सवाल और यहाँ पर बनता है कि किस मौसम में ध्वनि सबसे ज्यादा दूर तक सुनाई देगी? अगर ट्रेन एक सीटी बजाती है तो ट्रेन का जो आपका सीटी है, आवाज है, वो किस मौसम में सबसे ज्यादा दूर तक सुनाई देगा? तो डियर स्टूडेंट्स, जब आर्द्रता सबसे ज्यादा होगी या कह लीजिए जब बारिश का मौसम होगा तो सबसे ज्यादा दूर तक ही सुनाई देगी।
350वां सवाल है, किस प्रदेश में फूलों की घाटी? तो फूलों की घाटी यानी वैली ऑफ फ्लावर्स ये उत्तराखंड में। आइए इसके दर्शन कर लेते हैं। ये आपका वैली ऑफ फ्लावर्स, जिसमें कि आपका जून से अक्टूबर माह के मंथ में अपने आप ढेर सारे हजारों वेराइटीज के फूल उगाते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत ये वैली ऑफ फ्लावर्स है। अगले सवाल पर आते हैं, भोपाल गैस कांड में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो मिक गैस का रिसाव, मिक यानी मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था। अमेरिका की कंपनी थी जिसका नाम था यूनियन कार्बाइड। उस यूनियन कार्बाइड जो कंपनी थी भोपाल में ऑपरेट करती थी और उसी कंपनी में एक रात्र जो कि 1984 में आपका 1984 में पर्टिकुलर मिथाइल आइसोसाइनाइड के ये चैम्बर फटने से हजारों की संख्या में लोग मारे गए हुए थे। इसको भोपाल गैस ट्रेजेडी के नाम से जाना जाता है। ईयर याद रखिएगा 1984। और जो कंपनी थी वो थी आपका यूनियन कार्बाइड। 352 नंबर सवाल है, ध्वनि की चाल अधिकतम कब होगी? तो आप इनमें से जितने भी माध्यम है उनमें इस्पात में ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा होगी। 353 नंबर सवाल है, पराश्रव्य तरंगे मनुष्य द्वारा क्या है, सुनी जा सकती क्या? नहीं। पराश्रव्य तरंगे यानी अल्ट्रासोनिक वेव जिनकी फ्रीक्वेंसी 2000 हर्ट्ज से ज्यादा होती है, इनको सुना नहीं जा सकता। इनका उपयोग किसमें होता है? जब भी हमें कोई सिंगल्स भेजने होते हैं यानी संकेत, या हमें गहराई में कोई चीज नापनी होती तो पराश्रव्य तरंगों का हम उपयोग करते हैं। अगला सवाल है, अंतरराष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? तो ये नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में किया गया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन 355 है, कोयले की खानों में जब विस्फोट होता है तो उसके लिए प्रमुख उत्तरदायी गैस कौन सी है? ये है मीथेन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 356, थार किस पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आता है? आपको पता है थार भारत का राजस्थान में पाया जाने वाला एक मरुस्थल है, और जब अगर ये मरुस्थल है तो आपको यहाँ पर जवाब क्लियर हो जाएगा कि मरुस्थल पारिस्थितिकी तंत्र में पाया जाएगा। 357 नंबर सवाल पर आते, अम्लीय वर्षा के लिए इनमें से कौन सा जिम्मेदार है? आपको ऑलरेडी थोड़ी देर पहले बता चुका हूं, SO2 और NO2 दोनों ही जिम्मेदार हैं। 358 नंबर सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, मिनीमाटा रोग किस देश में हुआ था? तो मिनीमाटा रोग डियर स्टूडेंट्स हुआ है जापान में। इसके बारे में मैं आपको हिस्ट्री बताता हूँ थोड़ा सा, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। जापान में अब मिनीमाटा एक जगह है या मिनीमाटा लेक झील है, उसके किनारे एक इंडस्ट्री थी। वो इंडस्ट्रीज अपने वेस्टेज यानी जो उसका प्रदूषक हुआ करता था वो उसको बहा देती थी और वो जाके उस झील में मिलता था। तो झील का पानी धीरे धीरे आपका प्रदूषित होने लगा और जो उसके वेस्टेज में ज्यादा मात्रा थी वो मरकरी की थी। वो मरकरी आपका पानी में मिलता रहा, उसको किसी तरीके से बैक्टीरिया ने चेंज किया और उसको मछलियों ने खाया। मछलियों के खाने की वजह से हुआ क्या, उन मछलियों का जब उपयोग वहां के लोकल लोगों ने किया तो उनको इस रोग को बेसिकली झेलना पड़ा? तो मिनीमाटा रोग जापान में हुआ, मिनीमाटा लेक है वहां पर, मुख्यतः उसके पीछे जिम्मेदार था औद्योगिक कचरा, और वो कचरा जब जाके लेक में मिला तो मछलियों के वजह से, मछलियों के कारण इस तरीके का रोग फैला। तो अगले कुछ सवाल आपको क्लियर हो जाएंगे। किस देश ने सर्वप्रथम परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया? तो परमाणु विस्फोट तो सबसे पहले अमेरिका ने किया था, लेकिन न्यूक्लियर रिएक्टर सबसे पहले फ्रांस ने स्थापित किया था। और वर्तमान में फ्रांस एक ऐसा देश है जो अपनी ऊर्जा जरूरतों का करीब 90% परमाणु ऊर्जा से उत्पादित करता है। 360 नंबर गैस है NO3 क्या है? आपने ऑलरेडी लाफिंग गैस के बारे में पढ़ा हुआ है, एक हंसाने वाली गैस है, लाफिंग गैस इसका उपनाम है। मिनीमाटा व्याधि इनमें से किस तत्व के अधिकतम होने के कारण हुई? आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, मरकरी के कारण हुई थी। मिनीमाटा रोग कैसे फैला आपको ये भी बताया मैंने, मछलियों के सेवन से हुआ, तो जवाब इसका मछली हो जाएगा। तापीय विद्युत संयंत्र से मुख्यतः क्या अपशिष्ट निकलता है? तो जो तापीय विद्युत संयंत्र होते हैं इनसे अपशिष्ट के रूप में जो निकलता है वो फ्लाई ऐश, जो कि एक तरीके की आपका राख होती है, वो चिमनी से निकलती है। वैज्ञानिक रॉबर्ट एंगस ने किस का सर्वप्रथम प्रयोग किया? तो जो एसिड रेन है उसका सर्वप्रथम प्रयोग इन्होंने रॉबर्ट एंगस ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेरनोबिल दुर्घटना का कारण क्या था और चेरनोबिल दुर्घटना के कारण क्या हुआ था? चेरनोबिल दुर्घटना एक परमाणु या नाभिकीय दुर्घटना थी जो कि तत्कालीन रूस और वर्तमान में यूक्रेन में 1986 में हुई थी। तो ध्यान रखिएगा, चेरनोबिल वर्तमान में यूक्रेन नामक देश में एक छोटा सा यूरोपीय देश है और यूक्रेन पहले पार्ट हुआ करता था रूस का। ये घटना हुई है 1986 में, दुनिया की जो भीषणतम नाभिकीय दुर्घटनाएं उनमें से एक। उसके अलावा डी स्टूडेंट्स 2-3 और आपको याद रखना है, जैसे कि अमेरिका में आपका होने वाली नाभिकीय दुर्घटना है 3 माइल। 3 माइल एक जगह है अमेरिका में, तो 3 माइल नाभिकीय दुर्घटना का संबंध अमेरिका से है। जबकि जापान में आपका फुकुशिमा जो नाभिकीय दुर्घटना है उसका संबंध कहां से है? फुकुशिमा नाभिकीय दुर्घटना का संबंध जापान से है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। 366 पेट्रोल जलने से कौन सी विषैली गैस उत्सर्जित होती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, ये पेट्रोल जलने से उत्पन्न होने वाली विषैली गैस है। कार्बन मोनोऑक्साइड का 50% उत्सर्जन, जितनी भी कार्बन मोनोऑक्साइड उत्सर्जित होती है उसका 50% अकेले वाहनों से उत्सर्जित होता है। 367 है, किसी भी उद्योग में चिमनी की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? कम से कम 30 मीटर होनी चाहिए। अगले सवाल पर आते हैं, किन वनों को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है? Lungs of earth. तो लंग्स ऑफ अर्थ हम लोग कहते हैं अमेज़न के वनों को, और यहाँ पर जो अमेज़न है ये अफ्रीका महाद्वीप में, सॉरी साउथ अमेरिका में पाया जाता है, यानी ब्राजील जैसे देश आपका ये अमेज़न के किनारे हैं, और इस वजह से ये भूमध्य रेखीय देश होता है, और भूमध्य रेखीय देश है तो यहाँ पर हम आपका जवाब देंगे भूमध्य रेखीय, और ये जंगल है आपका अमेज़न के जंगल।
आपको मैं यहाँ पर और इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा, आपको मैं पिक भी दिखाता हूँ। ये अमेज़न के जंगल है, बीच से बहने वाली नदी है अमेज़न नदी। ये अकेले दुनिया में जितनी भी ऑक्सीजन उत्पादित होती है उसका अकेले 20% यानी 1/5 हिस्सा सिर्फ अकेले अमेज़न के जंगल ही उत्पादित करते हैं। इतने घने यहाँ पर जंगल हैं कि यहाँ से सूर्य का प्रकाश नीचे नहीं पहुंच पाता है। बहुत ढेर सारे नाना प्रकार के यहाँ पर जीव जंतु पाए जाते हैं, लेकिन आजकल इनके ऊपर खतरा मंडरा रहा। वर्तमान में अमेज़न के जंगल सुर्खियां बटोर रहे हैं आग की वजह से। आप देख सकते हो यहाँ पर अमेज़न के जंगलों में भीषणतम आग की दुर्घटना लगातार घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। इस वजह से लंग्स ऑफ कैंसर वर्तमान में खतरे में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। मनुष्य के शरीर की जैव प्रयोगशाला किसको कहा जाता है? तो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग यकृत यानी लीवर को मनुष्य के शरीर की जैव प्रयोगशाला कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुर्वेद में किस पौधे को पर्यावरण प्रदूषक का सूचक कहा गया, यानी किस पौधे से हमें पता चल जाता है कि प्रदूषण है या नहीं है? तो डियर स्टूडेंट, तुलसी एक ऐसा पौधा है जिसकी पत्तियों में कलर में चेंज आने से हमें पता चलता है कि किसी आपका क्षेत्र में प्रदूषण का स्तर कैसा है। 371 नंबर सवाल है, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने क्षेत्र में वन होने चाहिए? तो 1/3 क्षेत्र नहीं, 33% में कम से कम वन होने चाहिए। इलेक्ट्रोडायलिसिस द्वारा किस प्रदूषण को दूर किया जाता है? तो जो रेडियो एक्टिव पोल्यूशन होता है, रेडियोधर्मी प्रदूषण, इसको हम लोग दूर करते हैं इलेक्ट्रोडायलिसिस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे तेज दौड़ने वाला जीव कौन सा है? ये डियर स्टूडेंट्स है टाइगर यानी चीता। 50 से करीब 65 किलोमीटर प्रति घंटा तक की स्पीड से दौड़ सकता है। जी हाँ, 50 to 65 kilometre per hour. और ये है पृथ्वी पर सबसे तेज दौड़ने वाला जीव। केंद्रीय मरुस्थल संस्था ये कहां पर है? तो केंद्रीय मरुस्थल संस्था हमारी है राजस्थान, जोधपुर में। जवाब है इसका जोधपुर। सवाना घास के मैदान कहां पर है? ये अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं सवाना घास के मैदान। डियर स्टूडेंट्स, आपको ध्यान होने चाहिए कि कौन से घास के मैदान कहां पर किस महाद्वीप में पाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ये बनता है। मैं आपको सबको इस पर एक नटशेल में बताता हूं। एक वर्ल्ड मैप के जरिए आप देखिएगा यहाँ पर ये वर्ल्ड मैप जिसमें आपका आप बाईं ओर देख रहे हैं सबसे ऊपर प्रेरीज है, सबसे ऊपर बाईं ओर ये है आपका उत्तरी अमेरिका और नीचे है दक्षिणी अमेरिका। ऊपर है प्रेरीज, नीचे है पंपास, यानी उत्तरी अमेरिका में घास के मैदान है प्रेरीज, दक्षिणी अमेरिका में घास के मैदान है पंपास। आते हैं आपका इधर स्टेपीज, ये यूरोप और एशिया के मैदानों में मिलते हैं, इसी वजह से हम लोग स्टेपीज को कहते हैं। ये यूरोप में या एशिया के मैदानों में पाए जाते हैं, तो इसको यूरेशिया भी आप कह सकते हो। जब नीचे आते हो अफ्रीका महाद्वीप में देख रहे हो आपको ईल्ड मिल रहे हैं, जबकि जब आप ऑस्ट्रेलिया की तरफ बढ़ते हो बिल्कुल राइट में नीचे तो आपको यहाँ पर डाउन्स मिलते हैं। तो इस तरीके से डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में है, स्टेपीज यूरेशिया या यूरोप में कह सकते हो, एल्ड आपके अफ्रीका में, पंपास दक्षिण अमेरिका में, जबकि प्रेरीज कहां पर उत्तरी अमेरिका में।
376 नंबर सवाल है, सीसा क्या है? एक मुख्य वायु प्रदूषक है जिसका सूत्र क्या है? पेट्रोल जो वाहन है ये पहले पेट्रोल शीशा वाला इस्तेमाल किया करते थे, वर्तमान में उस पर रोक लग चुकी है, लेकिन शीशा जो मुख्य वायु प्रदूषक है इसका सूत्र आपका कौन हुआ करता था? पेट्रोल वाहन। अगला सवाल आते हैं हम लोग डियर स्टूडेंट्स, CFC का प्रमुख सूत्र क्या है? तो जो फ्रिज, रेफ्रिजरेटर्स या कह लीजिए एसी जो पुराने हुआ करते थे, ये CFC का प्रमुख सूत्र है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। किस गैस से जीवधारी का दम घुटने से मर जाने की संभावना रहती है? तो सल्फर डाइऑक्साइड से दम घुटने के कारण मरने की संभावना रहती है। 379 है, किसे सागरी मरुस्थल कहा जाता है? तो सागरी मरुस्थल हम लोग सारागास्को सागर को कहते हैं। ये ऐसे आपका मरुस्थल होते हैं जहां पर ऑक्सीजन बेसिकली बहुत कम हो जाती है, मतलब समुद्र के बीच में एक ऐसी जगह जो कि ऑक्सीजन स्टार्विंग हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 380, वृक्ष की आयु वृक्षों में कैसे निर्धारित करते हैं? तो जो वलय बनते हैं वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर वृक्ष की आयु निर्धारित की जाती है। 381 नंबर सवाल है, रक्त कैंसर किस औद्योगिक रसायन से होता है? तो बेंजीन मुख्यतः रक्त कैंसर के लिए जिम्मेदार रसायन है। 2,4-D ये क्या है? ये एक खरपतवार नाशी है जो कि फसलों में खरपतवार जो उगाते हैं उनको नष्ट करने के लिए यूज किया जाने वाला एक पेस्टिसाइड है। तो 2,4-D एक खरपतवार नाशी है। भविष्य का ईंधन कौन है? भविष्य का ईंधन हम लोग हाइड्रोजन को मानते हैं। तमाम प्रयोग किए जा रहे हैं हाइड्रोजन को लेकर और इसको आपका फ्यूचर फ्यूल माना जा रहा है। किस देश में सर्वाधिक अखबारी कागज उत्पादित होता है? तो कनाडा, इसमें सबसे ज्यादा अखबार का जो पेपर है ये उत्पादित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपिक्को आंदोलन ये वन वृक्षों को काटने से रोकने के लिए किस जगह से शुरू हुआ? अपिक्को भारत में मुख्यतः दक्षिण भारत में और कर्नाटक में चलाया गया, लेकिन इसका प्रभाव केवल कर्नाटक में ही नहीं, कर्नाटक साथ साथ केरल और तमिलनाडु में भी नजर आता है। पांडुरंगा हेगड़े के नेतृत्व में ये आंदोलन चलाया गया। मुख्यतः इसकी प्रेरणा उत्तर भारत में जो खासतौर पर उत्तराखंड में गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट का आंदोलन था चिपको, उससे लिया गया। लेकिन यहाँ पर इसकी शुरुआत जो आपका जो हुई है वो नागपुर से हुई। तो डियर स्टूडेंट्स महाराष्ट्र में नागपुर नामक जगह से, नागपुर वाले स्थान से इसकी शुरुआत हुई फिलहाल, लेकिन प्रभाव इसका जो रहा वो कर्नाटक में मुख्यतः रहा, कर्नाटक साथ साथ केरल और तमिलनाडु में। नेक्स्ट सवाल है, पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहां और कब हुआ? ये मॉन्ट्रियल में हुआ। मॉन्ट्रियल में जून 1987, ये तो कनाडा में मॉन्ट्रियल, और यहाँ पर पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ। नेक्स्ट सवाल आता है, रासायनिक उद्योगों का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? तो चाहे बात औद्योगिक क्रांति की हो या रासायनिक उद्योगों के जन्मदाता देश की, दोनों में नाम आएगा ग्रेट ब्रिटेन का। ब्रिटेन ही आपका औद्योगिक क्रांति का भी जन्मदाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 388, पारिस्थितिकी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र ये कहां पर है? ये भारत में है, बैंगलोर में, पारिस्थितिकी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र। पृथ्वी की आयु का मापन किस विधि द्वारा करते? तो पृथ्वी की आयु का नापने का तरीका रेडियोमेट्रिक डेटिंग है। रेडियोमेट्रिक डेटिंग यहां पर आप उसके लिए यूज करते यूरेनियम को, तो यहां जवाब आप दे सकते हो यूरेनियम विधि। 390 नंबर सवाल है, कौन सा जैव मंडल जंगली गधे के लिए फेमस है? तो गधों का अभ्यारण्य गुजरात में, गुजरात में आपका एक ऑलरेडी जैव मंडल है रन ऑफ कच्छ, तो लिटिल रन ऑफ कच्छ ये जंगली गधों के लिए फेमस है। भारत का सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो जब बात करते हैं हम लोग सबसे कम वर्षा वाला स्थान तो वो लेह है। लेह और लद्दाख आपने सुना होगा ना, सबसे कम वर्षा वाली जगह है लेह। जबकि आपको पता है सबसे ज्यादा जो वर्षा होती भारत में वो मासिनराम में होती, जो कि मेघालय में। इससे पहले चेरापूंजी थी, चेरापूंजी के पास की जगह मासिनराम सबसे ज्यादा वर्षा वाला स्थान विश्व का, और भारत का सबसे कम वर्षा वाला स्थान है लेह। भारत में चंदन के वृक्ष सबसे ज्यादा किस राज्य में? चंदन के वृक्ष भारत में सबसे ज्यादा कर्नाटक राज्य में पाए जाते हैं। किस वृक्ष में शक्तिशाली कीटनाशक पाया जाता है? तो नीम आपको पता है तमाम आपका रोगों को दूर कर देती है, ये आपका अपने आप में एक तरीके का कीटनाशक है, तो सबसे ज्यादा शक्तिशाली कीटनाशक इनमें से नीम में पाया जाता है। ताज को कैसे नुकसान, ताजमहल को नुकसान कैसे पहुंचाया जा सकता है? यमुना की बाढ़ से क्या पहुंच सकता है? तापमान में क्या वृद्धि पहुंच सकता है? या मथुरा रिफाइनरी के वायु प्रदूषण पहुंच सकता है? या उपयोग सभी। तो यमुना की बाढ़ आज तक कभी भी इतना नहीं बाढ़ आई जो ताज को नुकसान पहुंचा सके। तापमान भी बढ़ा हुआ लेकिन नुकसान नहीं पहुंचा पाया। मुख्य समस्या है आगरा के पास स्थित मथुरा, और मथुरा में है आपका ऑयल रिफाइनरी। ऑयल रिफाइनरी की वजह से ताजमहल के ऊपर पीलापन का खतरा बढ़ रहा है, क्योंकि वहां से निकलने वाला जो सल्फर है, सल्फर डाइऑक्साइड, इसकी वजह से आपका एसिड रेन जैसी संभावनाएं बन रही हैं और ताजमहल पीला भी पड़ता जा रहा। अगला सवाल है, लाल सूची किसके द्वारा तैयार की जा रही है? IUCN यानी International Union for Conservation of Nature, ये आपका लाल सूची तैयार करता है। अगला सवाल है सुनामी, और ये स्टूडेंट याद रखिएगा जो IUCN है उसका हेडक्वार्टर ग्लैंड, ग्लैंड कहां पर? स्विट्जरलैंड में। सुनामी विनाश 2004 का कारण क्या था? जो सुनामी आई थी सन 2004 में, इसका कारण मुख्यतः था सागर की तली में आने वाला भूकंप, और उसकी वजह से बड़ी मात्रा में तबाही फैली हुई थी। इंडोनेशिया, सुमात्रा, जावा द्वीप, उसके अलावा भारत में नीचे दक्षिण भारत की जगह श्रीलंका, तमाम बांग्लादेश, तमाम देश प्रभावित हुए थे, हजारों लोग मारे गए थे इस आपदा में। नेक्स्ट सवाल आता है, सर्वाधिक वनाच्छादित प्रदेश कौन सा है? भारत में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल पर वन पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश एक बड़ा राज्य भी है और सबसे ज्यादा वन आच्छादित जो क्षेत्रफल है वो मध्य प्रदेश का। डियर स्टूडेंट दूसरे नंबर पर आता है मध्य प्रदेश के बाद अरुणाचल प्रदेश और फिर आता है छत्तीसगढ़। तो आपको ध्यान रखना है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। लेकिन कई बार आपसे पूछ लेता है कि क्षेत्रफल के बजाय प्रतिशत वाइज क्षेत्रफल, भाई मध्य प्रदेश बहुत बड़ा राज्य है, ठीक है, तो मध्य प्रदेश में अगर आपका कम प्रतिशत पर भी वन हुए तब भी कुल मिला के क्षेत्रफल में ज्यादा हो जाता है। लेकिन अगर परसेंटेज वाइज बात करें, कुल क्षेत्रफल का करीब करीब 90% वन लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप के कुल क्षेत्रफल का 90% भूभाग में वन है। लेकिन लक्षद्वीप है एक यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश। अगर आपसे केंद्र शासित प्रदेश के बजाय राज्य की बात करें तो राज्य है मिजोरम। मिजोरम एक ऐसा राज्य है जिसके कुल भूभाग का स्टूडेंट्स 86% वन आच्छादित है। तो ध्यान रखना है दो आपका मध्य प्रदेश और मिजोरम। सर्वाधिक वनाच्छादित प्रदेश कुल एरिया के लिहाज से मध्य प्रदेश, लेकिन प्रतिशत के आधार पर कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत रूप में जो वन है वो मिजोरम राज्य में है, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज्यादा है लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप में 90% भूभाग पर जंगल है, जबकि सबसे कम जो जंगल पाए जाते हैं कुल भूभाग के वो हरियाणा। हरियाणा में कुल भूभाग का मात्र 3% भूभाग के ऊपर जंगल है। मेरे ख्याल से काफी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल चुकी होगी। अगले सवाल पर मूव करते हैं। ओजोन कवच समस्या से निपटने का पहला जो आपका प्रयास हुआ 1987 में, वो कहां पर हुआ? ये हुआ वैंकूवर, वैंकूवर कनाडा में है, 1987 में हुआ। 399 है संसार में सबसे अधिकतम ट्यूबवेल किस देश में? अपने ही देश में है, भारत में। एंड क्वेश्चन 400 है, प्रचलित रूप से भारत का हरा स्वर्ण किसे कहा जाता है, यानी ग्रीन गोल्ड। तो डियर स्टूडेंट्स यहां पर ऑप्शंस को देख के देखिए, खेत, वन, वन बांध और टीक कास्ट। टीक कास्ट यानी टीक की लकड़ी, तो यहां पर जवाब हो जाएगा टीक की लकड़ी, इसको हरा स्वर्ण कहते हैं। लेकिन आपको अगर बोला जाए कि भारत में खासतौर पर उत्तरी पूर्वी भारत में, नॉर्थ ईस्ट के एरिया में कौन गोल्ड, ग्रीन गोल्ड के नाम से जाना था, तो बैम्बू ट्री यानी बांस, बांस को हम गोल्ड ट्री कहा, गोल्ड ग्रीन गोल्ड कहते हैं। कि पूरे नॉर्थ ईस्ट की अर्थव्यवस्था काफी हद तक टिकी हुई है बैम्बू के ट्री के ऊपर, और विश्व में कुल जो बैम्बू ट्रीज है उसका अकेले 25% भारत में है। तो कुल मिला के अगर आपको बैम्बू ट्री जवाब मिलता है तो आप बैम्बू ट्री करेंगे। फिलहाल यहां पर हमारा जवाब होगा टीक कास्ट। तो डियर स्टूडेंट्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? लाइक और शेयर जरूर करिएगा और इसके अगले पार्ट का इंतजार करिएगा। जल्द ही आपको अगले दिन इसको भी आपका ये मिलेगा। Thank you so much, thank.